तो कैसे हैं आप सभी, स्वागत है आपका अपने channel Explain4u में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं पाइथागोरस जी के प्रमेय के बारे में, जो कि 8th class में, 9th class में और खासकर कि 10th class के जो 6.5 है वहाँ पर ज़्यादातर यूज़ होती है। तो पाइथागोरस जी का थ्योरम हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हो जाता है। दोस्तों प्रमेय की शुरुआत करने से पहले हम पाइथागोरस जी ने एक बात बताई थी, उस बात पर हम थोड़ा गौर करते हैं। पाइथागोरस जी ने यह कहा था कि जब भी आप एक right angle triangle मतलब समकोण tribhuj बनाएंगे तो उसमें जो सबसे बड़ी भुजा होगी वो कर्ण होगी। यानी कि right angle triangle जब भी आप बनाएंगे और आप नापेंगे कि सबसे लार्जेस्ट साइड कौन सी है तो वो हमेशा हाइपोटेनियस ही होगी, यानी कि 90 डिग्री के सामने वाली साइड। अब आप बोलोगे सर हाइपोटेनियस यानी कर्ण को पता कैसे करें, तो जब आप एक समकोण tribhuj बनाते हैं, यहाँ पर आपके पास एक समकोण tribhuj दे रखा है जिसमें आपको पता है कि समकोण tribhuj में एक कोण तो 90 डिग्री का होता है और बाकी दो कोण 90 डिग्री से छोटे होते हैं, तो ये एक समकोण tribhuj है। अब इसमें कर्ण जो होगी वो सबसे बड़ी भुजा होगी। सर कर्ण कहाँ है, तो 90 डिग्री जहाँ बन रहा है उसके जस्ट सामने वाली भुजा, ये वाली साइड, उसके फ्रंट वाली साइड एकदम जो फ्रंट में होती है उसको हाइपोटेनियस कहते हैं। यानी कि 90 डिग्री के सामने जो भी बनेगा उसको कर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? कर्ण। यानी ये जो साइड है, ये जो भुजा है, ये कर्ण होगी। अब बात आई लंब और आधार की। आधार का मतलब होता है बेस, जिस पर वो ट्रायंगल टिका हुआ है। तो बताइए ये इसका बेस ये नहीं हो गया? हाँ, यही इसका बेस है जिस पर वो पूरा का पूरा ट्रायंगल टिका हुआ है। तो ये हो गया आपका आधार, ठीक है, ये आधार हो गया। और आपको पता है कि कभी भी जो लंब होता है वो एकदम खड़ा होता है लंब, ठीक है। तो यानी यहाँ पर देखिए खड़ी भुजा कौन सी है, तो ये है भैया लंब, ठीक है। यानी कि परपेंडिकुलर, हाइपोटेनियस और बेस, ये तीनों चीज़ें आपको मिल गई हैं। तो पाइथागोरस जी ने इसी बारे में पहली अवधारणा दी थी, क्या कि समकोण tribhuj में जो कर्ण होता है ना वो सबसे बड़ी भुजा होती है। In a right angle triangle hypotenuse is the largest side of the triangle, है ना। right angle triangle के लिए उन्होंने ये बात कही थी। अब उनके बाद उनकी प्रमेय पे आ जाते हैं जिनका नाम है pythagoras theorem, पीजीटी थ्योरम, ठीक है। उन्होंने अपने ही नाम पर प्रमेय का नाम रखा क्योंकि उन्होंने ही खोज की थी, तो जाहिर सी बात है आप कोई चीज़ खोजोगे अपना ही नाम रखोगे, ठीक है। तो पाइथागोरस जी का थ्योरम शुरू करते हैं। पाइथागोरस जी ने ये तो बता दिया था हमें कि कर्ण जो होती है 90 डिग्री के सामने वाली जो भुजा होती है ना कर्ण, वो सबसे बड़ी साइड होती है, सबसे बड़ी लार्जेस्ट साइड होती है, कहाँ पर? right angle triangle में। इसी बारे में थोड़ा सा उन्होंने और अध्ययन किया और हमें बताया उन्होंने पाइथागोरस प्रमेय को। उन्होंने ये कहा कि जो सबसे बड़ी साइड का वर्ग है, सबसे बड़ी भुजा का अगर आप वर्ग कर लो, यानी सबसे बड़ी भुजा कौन है? कर्ण है। तो अगर आप कर्ण का वर्ग कर दो, कर्ण का वर्ग कर दो, वो कर्ण का वर्ग किसके बराबर होगा? अन्य दो भुजाएं जो बची हुई है, आधार और लंब, ठीक है, इन दोनों भुजाओं के वर्गों के प्लस यानी कि योगफल के बराबर। क्या बोला मैंने? उन्होंने ये कहा कि जो सबसे बड़ी भुजा का वर्ग होगा यानी कि कर्ण का वर्ग, दोनों भुजाएं मतलब कि लंब के वर्ग और आधार के वर्ग के योग के बराबर होगा। तो यहाँ से हमें पता चला कि भैया जो सबसे बड़ी भुजा कर्ण का वर्ग है वो लंब के वर्ग और आधार के वर्ग को जोड़ने पे मिलता है, ठीक है। यानी कि हाइपोटेनियस का स्क्वायर, हाइपोटेनियस का square is equals to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। आप ये वाला जो फॉर्मूला है इसको लगा के अगर दो साइड्स दी हुई है किसी right angle triangle की, समकोण tribhuj में दो भुजाएं दे रखी है, तो तीसरी भुजा आप आसानी से पता लगा सकते हो। चलिए हम एक क्वेश्चन करके देखते हैं इस पर आधारित। तो यहाँ पर हमारे पास पाइथागोरस पर बेस्ड एक क्वेश्चन है सामने, जो कि दिया है भैया कि समकोण tribhuj में कर्ण 10 मीटर है तथा लंब जो है वो 8 मीटर है, तो आधार आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम लिख देते हैं हल, और हल में हम बना लेंगे एक चित्र, ठीक है। समकोण tribhuj बनाने को बोला है तो समकोण tribhuj हम बना लेते हैं। यहाँ पर देखिए जो जो चीज़ें आपको गिवन है वो लिख देते हैं, मतलब हम लिखेंगे सबसे पहले दिया है। हाँ, आपको ये बात याद रखनी है कि हर क्वेश्चन में, कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व करते हैं, आप जिस भी क्लास में हो, एट्थ में हो, टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, किसी भी क्लास में हो, अगर आप एग्जाम में गिवन नहीं लिखेंगे, दिया है नहीं लिखेंगे, तो आपके 1 से 2 मार्क्स तो ऐसे ही शुरुआत के ही कट जाएंगे। इसीलिए हर क्वेश्चन में जो चीज़ भी आपको दी हुई है, यानी जो जो चीज़ें आपको पहले से क्वेश्चन में बता रखी हैं, उनको आपको मेंशन करना पड़ेगा गिवन में, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे पहला काम यही कर रहे हैं। कर्ण दिया है क्वेश्चन में 10 मीटर, तो हम यहाँ लिख देते हैं कर्ण कितना है भैया, कर्ण है आपका 10 मीटर। लंब भी दे रखा है, लंब है आपका कितना, 8 मीटर। आधार आपको नहीं दिया तो आधार को लिख देते हैं भैया क्वेश्चन मार्क, ये अभी हमारे पास नहीं है। अब हम बना लेते हैं एक चित्र जिसमें हम सभी चीज़ों को मेंशन करेंगे। कर्ण कहाँ होता है, 90 डिग्री के सामने होता है, तो कर्ण का वैल्यू रख दो यहाँ पर। कर्ण है 10 मीटर, तो यहाँ पर 10 मीटर रख दिया। ये वाली जो साइड है, ये वाली जो भुजा है, ये 10 मीटर की है, ठीक है। अब लंब जो है वो 8 मीटर है, तो ये लंब जो है वो 8 मीटर है, ठीक है। और जो आधार है वो हमारे पास है नहीं, ठीक है, ये आधार जो है हमारे पास है ही नहीं, तो इसको हम अभी आधार ही रहने देते हैं। अब हमें क्या है पता है पाइथागोरस जी का थ्योरम कि भैया पाइथागोरस जी ने कहा था कि कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब के वर्ग प्लस आधार के वर्ग के, ठीक है। तो हम पाइथागोरस जी का प्रमेय यूज़ कर लेते हैं। तो पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से क्या होता है पाइथागोरस जी का थ्योरम, ये होता है भैया कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, ठीक है। ये सबको याद हो गया होगा अब तो। अब आपको इन सब की वैल्यूज़ रख देनी है। कर्ण का वर्ग, देखिए कर्ण का वैल्यू है क्या, हाँ सर कर्ण की जगह 10 मीटर दिया है, तो कर्ण की जगह हम लिख देते हैं 10, इसका हो जाएगा स्क्वायर, क्योंकि कर्ण का वर्ग था, कर्ण की वैल्यू यहाँ पर 10 है तो 10 का वर्ग। लंब का वर्ग, लंब की वैल्यू है 8, तो यहाँ हो जाएगा 8 का वर्ग। आधार का वर्ग, सर आधार तो क्वेश्चन मार्क था, तो आधार हमारे पास नहीं है, तो आधार का वर्ग एज it is. अब आपको थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन करना है और यहाँ पर आंसर आ जाएगा। चलिए करते हैं। 10 का स्क्वायर होता है भैया 100, ठीक है, 10 का वर्ग होता है 100, क्योंकि 10 धाम 100।
आठ का वर्ग होता है चौंसठ, अठी उठी चौंसठ होता है, मतलब एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर, ये लिख दिया। आधार का वर्ग तो एज इट इज़ रहेगा क्योंकि वहाँ पर कोई नंबर दे नहीं रखा है। अब ये जो चौंसठ है ये प्लस का है, यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं है तो ये प्लस का है, उधर जाएगा बराबर के उधर, तो सबको पता है कि प्लस का साइन जो है वो माइनस में कन्वर्ट हो जाता है, तो ये उधर जाके हो जाएगा माइनस का, तो यानी कि ये हो जाएगा सौ और ये चौंसठ हो जाएगा उधर जाके माइनस का, और बराबर में इधर क्या बचा, केवल आधार का स्क्वायर बचा हुआ है। अब आपको सिंपल सा माइनस कर लेना है सौ में से चौंसठ को, तो मेरे पास जगह नहीं तो मैं इधर कर रहा हूँ साइड में, तो आप बताइए, तो सौ में से चौंसठ गए तो बचे छत्तीस, ठीक है, और बराबर में तो आपको पता है आधार का स्क्वायर है ही, तो यहाँ पर लिख देते हैं आधार का स्क्वायर। अब आपको ये पता लगाना है कि छत्तीस किसका स्क्वायर होता है, तो आप अगर एट्थ नाइन्थ टेंथ क्लास में हैं तो आपको बखूबी पता होगा, आपको बीस तक वर्गों के मान याद होंगे, ठीक है। तो ये किसका वर्ग होता है, छत्तीस जो है किसका वर्ग होता है, तो हम छः का वर्ग करते हैं तो छत्तीस होता है, तो इसे हम लिख सकते हैं छः का वर्ग, और उधर है भैया आधार का वर्ग, वर्ग से वर्ग कैंसिल हो गया, कैंसिल आउट हो गई पावर से पावर, यहाँ बच गया छः और इधर बच गया भैया आधार, क्या बच गया आधार। इसका मतलब है कि आधार का वैल्यू छः है, आधार का वैल्यू छः मीटर है, तो हम यहाँ लिख देंगे अतः जो आधार होगा ना समकोण tribhuj में उसका वैल्यू है छः मीटर। तो यहाँ पर जो आधार नहीं दे रखा था आपने पाइथागोरस जी का थ्योरम लगा दिया और उसका वैल्यू छः मीटर यहाँ पर फाइंड कर लिया। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो यार वीडियो को ज़रूर से एक लाइक कीजिएगा और बताइएगा आपको ऐसे बेसिक वीडियोज़ और चाहिए या फिर नहीं चाहिए। तो आज की वीडियो में हमने पाइथागोरस जी के थ्योरम के बारे में बात कर ली, तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो thank you so much video को पूरा देखने के लिए।